हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम तो बैक माई चैनल, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रैस्पिरेटरी सिस्टम, प्रीविएस वीडियो में हमने डिस्कस किया था सर्कुलेटर सिस्टम, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, प्लीज बोस्टुई, तो चलिए इस लारेंक्स, ब्रॉंकाय, ब्रीचय, ब्रॉंकि ज्रॉंकक्य से वीडियों, और आपने, आपने, नक पोल्किण, ब्रॉंकल, और आपने श्यकरम, प्रॉंक्ष की आप नहीं प्र. जो कि प्रेजन्ट होते हैं लंक्स में तो चलिए इनको देख लेते हैं विड़ी हैलपोव फे सिंपली स्ट्रक्चर के कहाँ पर प्रेजन्ट है इनके फंक्शन्स किया है सबसे पहले यहाँ पर है नोस्टल या फिर नसल कैविटी भी कहते हैं नसल कैविटी नसल कैविटी आगे बड़ी तो लीड करता है ट्रैक को जो की है रेस्पिरेटरिट्रैक अब यहाँ पे आपको इक कोमन पेसिस दिख रहा है यह इस कोमन पेसिस इस फैरेंगस और यह वाला ट्रैक है यहाँ पर आपको एक और कोमन पेसिस दिख रहा है इस इस एपिग्लोटिस इस इपिग्लोटिस बान में इनके फंक्शन्स देखेंगे क्या क्या है अब रेस्पिरेटरिटरि ट्रैक आगे बड़ा इसको बोलते हैं रेस्पिरेटरि ट्रैक रेस्पिरेटरि ट्रैक या फिर विंड पाइप भी कहा जाता है विंड पाइप ओसो नोन है विंड पाइप रेस्पिरेटरि ट्रैक आगे बड़ा तो यहाँ पर एक और कॉमन पेसिस हैं लीड करता है लेरेंगस को लेरेंगस लेरेंगस को voice box भी कहते हैं voice box हम यहां से टच करके भी देख सकते हैं this is our larynx जहां से हमारी voice जरनेट होती है voice box या फिर vocal cord भी कहा जाता है इसके बाद आगे बड़ा तो lead करता है trachea trachea आगे बड़ा तो यहां पे surrounding like structure है आपको दिख रहा है surrounding like structure इसको बोलते हैं cartilage उसके बाद यह two nox में divided हो जाता है two nox में divided हो गया फिर यहां पे इस side अगर हम ऐसे देखें तो this is right portion this is left portion तो right portion में यह two nox में divided है and left portion में यह three nox में divided है okay इस nox को बोलते हैं bronchi इनको बोलते हैं bronchi आगे फिर यह further seven parts में divided हो गया है आगे यह further subdividing हो रहा है इधर भी similarly तो इनको बोलते हैं bronchi ब्रॉंक्योज तो यह जो dividing subdivision हो रहा है यह होता है ब्रॉंक्योज और यह ब्रॉंक्योज जो nox होती है और यह in covered होता है rips के अंदर rips इस तरीके से होती है यह 12 bones का एक pier होता है it's important और total होती है 24 और फिर आगे यह round like structure होता है अगर हम इसको देखें तो this is exchange of gases यहाँ पे हो रहा है this is alveoli alveoli का respirator system में सबसे important role होता है यह role play करती है because alveoli का function यह होता है कि हम oxygen लेते है as mean हम oxygen ले रहे हैं हम auto inhale करते हैं हमारी body को चाहिए energy to do work हम oxygen ले रहे हैं और carbon dioxide को exil कर रहे हैं तो जो भी हमने food particle consume किया है वो body के अंदर किस form में होता है वो glucose के form में होता है C6, H12, O6 glucose के form में हमारी body के अंदर food होता है और इसका help कहां हो रहा है food का help कहां हो रहा है and gems के थूँ और किसकी presence में in the presence of O2 oxygen की presence में और जो wealth material burning हो रहा है वो होती है carbon dioxide gas जिसको हम exil out कर देते हैं तो यह है alveol egg का function exchange of gases यहां पर हो रहा है और this is lungs अब देख लेते हैं इन सभी के functions क्या-क्या है alveol egg के function हमने देख लिया यहां पर exchange of gases हो रहा है तो सबसे पहले nasal cavity nasal cavity में यहां पर hairs present होती है hairs present होती है जो basically क्या करता है हम oxygen ले रहे हैं जो हमारे gaze अंदर body के अंदर enter कर रहे हैं उसके अंदर dust particle भी होता है तो यह hairs क्या करते हैं उस dust particle को body के अंदर जाने से prevent करता है अब यहां पर एक mucous layer भी present होती है जो क्या करता है air को गिला कर देता है क्यों करता है क्योंकि वो उसे body के temperature तक adjust करता है उसे body के temperature तक लाता है उसके अंदर बाद एक common paces दिख रहा है pharyngus pharyngus this is common paces है जो बकल cavity को isophagus से जोडता है this is common paces और उसके बाद this is epiglotus epiglotus का भी एक important role है epiglotus जब भी हम suddenly food को swallow करते है body के अंदर food enter होता है तब हमें खासी आ जाती है क्यों आती है क्योंकि ये epiglotus उसको रोकता है किसको रोकता है food को कि food wind pipe में ना चला जाए इससे हमें ये prevent करता है इसलिए हमें खासी आती है और फिर ये सिधा food pipe में एंटर करता है उसके बाद इससे रेस्पिरेटरे ट्रेक यहां पे एर नीचे आई तो इससे लेरेंगस जहां से हमारी वोईश जनरेट हो रही है हम बोल रहे हैं किस के थूँ लेरेंगस के थूँ अब लेरेंगस ने एक एक्जाम में important questions आते हैं क्या question आते हैं कि जैसे compared to male female की लेरेंगस का size कितना होता है पहले male का male का होता है 20 mm in size होता है और female का 5 mm less to male कितना हो गया 15 mm in size होता है इससे इंपोर्टेंट और इसको voice code या vocal code भी कहा जाता है लेरेंगस को अब आगे भड़ें तो यह आता है trachea trachea कि आगे यहाँ पर surrounding light structure होता है this is cartelis okay तो इसके बाद यहाँ पर आए right portion this is left portion right portion में 3 nox में यहाँ पर subdivision हो रहा है तो यह होते हैं bronchi और जो subdivision हो रहा है this is bronchios और आगे surrounding light structure है this is alveoli important role है कि यहाँ पर exchange of gases हो रहा है हम oxygen का लेना carbon dioxide का एक्जीलो करना तो यह जो प्रॉसस है यह alveoli get through complete होती है तो यह है हमारा circle respiratory system thank you